हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. विजय परिवार में सभी उत्तराखंड के विद्यार्थियों का स्वागत है। आज मैं बात करने आया हूं uttarakhand BSc nursing, paramedical, GNM और ANM कोर्स के बारे में। उत्तराखंड के गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज से इन सभी कोर्सेज में अगर आप भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसका क्या प्रोसीजर है, एज ग्रुप क्या होना चाहिए, एडमिशन के फॉर्म कब आते हैं, कॉलेज कौन-कौन से हैं, एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्जाम लगता है तो वो एग्जाम कब लगेगा, एंट्रेंस एग्जाम का पेपर पैटर्न क्या रहेगा, क्या उसमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, एंट्रेंस एग्जाम में पेपर हिंदी में आएगा कि इंग्लिश में आएगा या दोनों लैंग्वेज में आएगा। तो कुल मिलाकर के आज हम मेरे दोस्तों यहां पर कंप्लीट डिस्कशन करेंगे उत्तराखंड की हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी HNBU, इस यूनिवर्सिटी के द्वारा BSc nursing, paramedical, GNM, ANM, BMLT, BRT, BOT इस तरह के कोर्सेज करवाए जाते हैं ट्वेल्थ साइंस के बच्चों को। तो इन सभी कोर्सेज पर आज मैं कंप्लीट इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। सबसे पहले बच्चों हम बात करते हैं कि ये जो बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, इनकी अवधि, इनकी ड्यूरेशन क्या रहती है और इनमें कौन एडमिशन ले सकता है। तो देखिए, इन कोर्सेज में विशेषकर बीएससी नर्सिंग की पहले बात करूंगा। बीएससी नर्सिंग में एडमिशन के लिए बच्चों आपके ट्वेल्थ में बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए। दूसरी बात, बीएससी नर्सिंग चार वर्ष का प्रोफेशनल डिग्री कोर्स है। और तीसरी बात, यहां पर बीएससी नर्सिंग में एडमिशन के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा, एक प्रवेश परीक्षा देनी पड़ेगी और उसमें अगर बढ़िया नंबर आते हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। अगर बात पैरामेडिकल कोर्सेज की करूं तो पैरामेडिकल में अलग-अलग प्रकार के कोर्सेज आते हैं और पैरामेडिकल कोर्सेज में एक तो कोर्स आता है बीएमएलटी, दूसरा आता है बीआरटी, तीसरा आता है बीओटी। ये तीन वर्ष के पाठ्यक्रम होते हैं और इनमें मैथ और बायो दोनों ही ग्रुप के बच्चे फॉर्म लगा सकते हैं। लेकिन बीएससी नर्सिंग में तो आपको पता ही है बायो ग्रुप के बच्चे ही फॉर्म भर सकते हैं। अब बच्चों देखिएगा, अपन अगर बात करें इन कोर्सेज की तो सबसे बड़ी बात यही है कि सर BSc नर्सिंग के फॉर्म कब आएंगे, फॉर्म कब तक निकलते हैं? तो BSc नर्सिंग और PARAMEDICAL इन दोनों की मैं एक साथ ही बात कर लेता हूं बच्चों। तो इनके जो फॉर्म निकलेंगे मेरे साथियों वो अपने निकलते हैं लगभग अप्रैल या मई महीने में इसके फॉर्म आते हैं बच्चों, अप्रैल या मई में। और एंट्रेंस एग्जाम कब कब होता है इनका? तो इनका एंट्रेंस एग्जाम होगा बच्चों जून 2024 में। ओके, एज कितनी होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए? मिनिमम एज अगर बच्चों आप BSc नर्सिंग करना चाहते हैं, PARAMEDICAL करना चाहते हैं, GNM करना चाहते हैं, ANM करना चाहते हैं उत्तराखंड से, तो आपकी मिनिमम जो एज है बच्चों वो 17 वर्ष होनी चाहिए। 17 से लेकर के और 35 वर्ष तक का कोई भी कैंडिडेट जो है वह फॉर्म लगा सकता है। जिनकी डेट ऑफ बर्थ 2007 है वो फॉर्म भर सकता है। 2006 जन्मतिथि वाला भी फॉर्म भर सकता है। 2006, 2005, 4, 3, 2, 1 है ना। लेकिन अगर किसी की डेट ऑफ बर्थ 2008 है तो वो फॉर्म 2024 वाला नहीं भर पाएगा। अब देखिए बच्चों एडमिशन कैसे होगा। मैंने अभी आपको बताया एडमिशन के लिए आपको क्या देना पड़ेगा बच्चों, एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा, एक प्रवेश परीक्षा देनी पड़ेगी। और उस एंट्रेंस एग्जाम में बच्चों आपका जो पेपर का पैटर्न रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, वो मैं आगे अभी बताऊंगा। अब देखिए सर, ट्वेल्थ जिन बच्चों की अभी चल रही है, जो बच्चे अभी उत्तराखंड से ट्वेल्थ कर रहे हैं, क्या वो भी फॉर्म लगा सकते हैं? जी हाँ, फॉर्म तो अभी बच्चों अप्रैल मई में आएगा ना 2024 में, तो तब तक तो आपके ट्वेल्थ के एग्जाम ही हो जाएंगे। तो जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं वो भी फॉर्म लगा पाएंगे। और जो बच्चे ट्वेल्थ कंप्लीट कर चुके हैं, एक दो साल पहले ही ट्वेल्थ कर ली, लेकिन जिन्होंने पहले एग्जाम दिया था और किसी का सिलेक्शन नहीं हो पाया है, फिर से प्रिपरेशन अगर करना चाहते हो, या आप पहले कोई दूसरा कोर्स कर रहे थे और अब आप BSc नर्सिंग या आप PARAMEDICAL करना चाहते हो, ANM GNM करना चाहते हो, तो बच्चों आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब हम बात करते हैं कि ट्वेल्थ में मिनिमम कितने परसेंटेज होने चाहिए। ट्वेल्थ में बच्चों अगर आपके मिनिमम 35 परसेंटेज भी होंगे ना तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। कुछ कैटेगरी के अंदर जैसे जनरल कैटेगरी है तो 40 परसेंटेज होने चाहिए। ठीक है सर, क्या नेशनल ओपन बोर्ड वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, अगर कोई बच्चा उत्तराखंड का नहीं है लेकिन उसने टेंथ और ट्वेल्थ उत्तराखंड से की है तो वो भी फॉर्म लगा सकता है। ठीक है भाई, बिल्कुल। अब देखिए हम अगले पॉइंट पे चलते हैं कि सर अब इस एग्जाम का सेंटर कहां पे आने वाला है, एंट्रेंस एग्जाम कहां कहां पर होगा। तो देखिए बच्चों, ये जो आपके एग्जाम के सेंटर है, देहरादून, गढ़वाल, नई टिहरी, गोपेश्वर, हरिद्वार, हल्द्वानी, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, उत्तरकाशी। तो आपका जो भी नजदीक, जो नियरेस्ट डिस्ट्रिक्ट है उसमें आप एग्जाम दे पाओगे, है ना। तो जो प्रवेश परीक्षा होगी ना बच्चों, जब आप फॉर्म लगाओगे तो आप अपने नजदीक कोई भी परीक्षा केंद्र मांग सकते हो, है ना। और आपका जो एग्जाम है बच्चों वो ओ एम आर सीट के ऊपर होगा, आपको पेपर मिलेगा ऑब्जेक्टिव टाइप का और उसमें आपको जो है ओ एम आर सीट भरनी है। अब देखिए बच्चों, अगला जो पॉइंट है वो ये है कि भाई पेपर पैटर्न किस तरह का रहेगा, एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मैं आपको पेपर पैटर्न भी बता देता हूं कैसा रहेगा। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा का जो पेपर पैटर्न है वो कैसा रहता है वो बता देता हूं। बीएससी नर्सिंग का जिनको एग्जाम देना है, जिनको बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन लेना है, उनका जो एंट्रेंस एग्जाम रहेगा उसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड, ये पांच सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे आपके। और प्रत्येक सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चन आएंगे? ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल आपका जो पेपर लगेगा बीएससी नर्सिंग का, उसमें मेरे दोस्तों सौ मार्क्स का पेपर होगा और टोटल सौ क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। क्वेश्चन कितने आएंगे? सौ। पेपर कितने नंबर का होगा? सौ नंबर का होगा, है कि नहीं बच्चों? तो ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी मेरे साथियों। अब देखिए, क्या नेगेटिव मार्किंग होगी? नहीं जी, याद रखना बच्चों, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अगर कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है और मेरे दोस्तों आपने अटेंड कर दिया तो भी आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगी यहां पर। तो यह एक फायदे वाली बात है। और पेपर बच्चों दोनों ही भाषा में होगा, हिंदी में और इंग्लिश में, दोनों लैंग्वेज में पेपर होगा, तो कोई किसी तरह की दिक्कत भी नहीं होगी। आप हिंदी मीडियम से हो तो हिंदी वाले क्वेश्चन अटेंड कर लेना, इंग्लिश मीडियम से हो तो इंग्लिश मीडियम वाले अटेंड कर लेना, ठीक है। अब चूंकि बच्चों आपको पता है उत्तराखंड में गवर्नमेंट कॉलेज भी है बीएससी नर्सिंग के और प्राइवेट कॉलेज भी है।
और अब गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही कॉलेज में बच्चों एडमिशन इसी एग्जाम से मिलेगा। तो पहले आपको अप्रैल में फॉर्म लगाना है, फिर जून में एग्जाम देना है, इसकी तैयारी करनी है अच्छी तरह से, है ना। और बच्चों आप अगर थोड़े बहुत भी, मैं तो कहता हूं आप अगर 100 में से बच्चों 100 नंबर का पेपर है और 100 में से अगर आप 60 से 70 नंबर भी लेके आ गए ना, तो भी आपको एक बहुत अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। तो बच्चों आप चूकना मत, अभी से तैयारी शुरू कर दो। और मैं आपको बताऊं, अगर आप तैयारी करना चाहते हो बहुत अच्छी, तो आप एक काम करो, Vijay Education app download कर लो अपने मोबाइल में। Vijay Education ऐप के अंदर उत्तराखंड के बच्चों के लिए ये ब्रह्मास्त्र बैच है, आप इस बैच को ज्वाइन कर लो। बहुत ही कम फीस लग रही है, केवल नौ सौ नब्बे रुपए के अंदर ये आपको ऑनलाइन बैच मिल जाएगा। और इस नौ सौ नब्बे रुपए की फीस देने के बाद आप बड़े ही आराम से अपनी तैयारी कर पाओगे, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। नौ सौ नब्बे में पूरा ऑनलाइन बैच मिलेगा। इस बैच की जो वैलिडिटी है बच्चों वो पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस तक रहेगी। और साथ ही साथ इस बैच के अंदर आपको लाइव क्लासें मिलेगी और सारी क्लासों की रिकॉर्डिंग ऐप में सेव रहेगी पंद्रह अगस्त तक। आप किसी भी क्लास को कभी भी और कितनी भी बार देख पाओगे। इसके अलावा आपको प्रत्येक टॉपिक के प्रॉपर नोट्स मिलेंगे। इसके अलावा टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चन भी करवाए जाएंगे। संडे टू संडे ऐप के अंदर टेस्ट होगा। प्रैक्टिस के लिए आपको मॉडल पेपर मिलेंगे बच्चों, है ना। मतलब कि हम बहुत ही बढ़िया तैयारी कराने वाले हैं। और यहाँ दोनों ही लैंग्वेज में पढ़ाया जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। जिनकी इच्छा हो वो हिंदी मीडियम की क्लास देखें, जिनकी इच्छा हो वो इंग्लिश मीडियम की क्लास देखें। बहुत शानदार बैच है, बहुत ज्यादा बच्चों के सिलेक्शन हो रहे हैं। उत्तराखंड के बच्चों की पहली पसंद है Vijay Education. पिछली बार भी उत्तराखंड में गवर्नमेंट कॉलेजों में और प्राइवेट कॉलेज में ज्यादातर बच्चे जो सेलेक्ट हुए हैं वो Vijay Education ऐप को ही ज्वाइन किए हुए थे। तो आप बिना देरी किए अपने घर पे बैठ के आपको तैयारी करनी है, कुछ भी आपको और एक्स्ट्रा प्रयास नहीं करना। आज ही इस ऐप को ज्वाइन कर लो। आपके पास में ऑनलाइन पेमेंट की अगर सुविधा नहीं है तो आप अपने पिताजी के, अपने भाई के या नज़दीकी कंप्यूटर सेंटर पर जाकर के भी आप इन नंबरों पे पे फोन या गूगल पे डलवा सकते हैं। और इसके बाद में आप हमारी टीम को कॉल कर देना, हमारी टीम आपके मोबाइल नंबर पे कोर्स एक्टिवेट कर देगी। नंबर ये है, आप नोट कर लो और ज़्यादा जानकारी के लिए आप इन नंबरों पे कॉल भी कर सकते हो। ठीक है कि नहीं? बिल्कुल। अब मैं बात कर लेता हूं पैरामेडिकल की। अगर मान लो किसी को पैरामेडिकल की तैयारी करनी है, किसी को पैरामेडिकल के लिए मेरे दोस्तों एग्जाम देना है, मतलब कि बीएमएलटी है, बीआरटी है, है ना, बीओटी है, ऑपरेशन थिएटर वाला है, ये जो लेबोरेटरी से रिलेटेड, रेडियोलॉजी से, एक्सरे, एमआरआई से रिलेटेड कोर्सेज आपको करने हैं, है ना, तो ये जो कोर्सेज भी आप कर सकते हो, इसके लिए भी एंट्रेंस एग्जाम लगेगा। और जो एग्जाम लगेगा उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, इन तीन सब्जेक्ट के पेपर आएंगे और मैथ वाले बच्चे के लिए मैथ के क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ बायो के 50 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 25 और फिजिक्स के 25, इस तरह का पेपर पैटर्न रहेगा PARAMEDICAL वालों के लिए, है ना। बिल्कुल जी बिल्कुल। क्या सर एक बच्चा PARAMEDICAL और BSc NURSING दोनों ही फॉर्म लगा सकता है क्या? हाँ बिल्कुल, दोनों ही लगा सकते हो, दोनों ही एग्जाम दे सकते हो। तो यहां अलग से कोई एफर्ट लगाना ही नहीं है। और आपका जो syllabus है बच्चों वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी का रहेगा और पेपर का पैटर्न बहुत ज्यादा आसान रहता है, नीट लेवल के क्वेश्चन नहीं आते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं। ठीक है भाई, बिल्कुल। तो यहां मैथ और जो है बायो दोनों ही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। फर्क इतना है कि मैथ वाले बच्चों के मैथ के क्वेश्चन आएंगे 50, बायो वालों के बायो के क्वेश्चन आएंगे 50। अगर किसी को PARAMEDICAL की भी तैयारी करनी है तो उनके लिए भी ब्रह्मास्त्र बैच है। अब मैं लास्ट बात कर रहा हूं ANM GNM की। देखिए अगर कोई कैंडिडेट है जिनको ANM या GNM course में एडमिशन लेना है तो देखो GNM के लिए भी एंट्रेंस एग्जाम लगेगा और ANM के लिए भी। GNM course में एडमिशन के लिए जो एग्जाम लगता है बच्चों उसमें हिंदी, गणित, विज्ञान और जीके, ये चार सब्जेक्ट आपके पूछे जाएंगे। इनके 20 20 20 क्वेश्चन आएंगे, जीके के 40 क्वेश्चन आएंगे, है ना। ये आपका टोटल जो है बच्चों, ये आपका जो पेपर रहेगा वो 100 नंबरों का रहेगा और यहां पर भी 100 क्वेश्चन आएंगे। बिल्कुल हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको क्वेश्चन दिखेंगे। तो बहुत ही बढ़िया कोर्स है GNM भी बच्चों, साढ़े तीन वर्ष का डिप्लोमा कोर्स है। और जो GNM course है ये बायो के साथ साथ जो अदर कैटेगरी के बच्चे हैं वो भी कर सकते हैं। अब है ANM course. ANM course केवल ट्वेल्थ की लड़कियां ही कर सकती है, ANM course लड़के नहीं कर सकते। बाकी मैंने जितने भी कोर्सेज बताए थे वो लड़के और लड़कियां दोनों कर सकते हैं। ट्वेल्थ पास आउट कोई भी गर्ल्स, चाहे वो बायो की हो, आर्ट्स की हो, कॉमर्स की हो, एग्रीकल्चर की हो, है ना। और इस ANM में जो एंट्रेंस एग्जाम होगा उसमें हिंदी के 10, इंग्लिश के 10, मैथ के 30, है ना, सॉरी मेरे दोस्तों हिंदी के 10 और आपके इंग्लिश के 10 और बच्चों मैथ के 20, इसके बाद में साइंस के 30, और आपके जीके के जो है 30 क्वेश्चन आएंगे। फिर से मैं बता देता हूं, कंफ्यूज मत होना मेरे दोस्तों। आपके ANM के अंदर 10 क्वेश्चन किसके आने वाले हैं? हिंदी के, 10 क्वेश्चन इंग्लिश के, फिर 20 क्वेश्चन मैथ के, फिर 30 क्वेश्चन साइंस के और फिर 30 क्वेश्चन बच्चों जीके के। तो टोटल यहां पर भी आपका 100 नंबरों का ही पेपर और 100 ही क्वेश्चन पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। क्लियर बात? अब लास्ट पॉइंट ये है बच्चों कि अगर ANM GNM की तैयारी करनी हो तो कैसे करें, तो इसके लिए है बच्चों ये रमन बैच। ये पूरा एक रिकॉर्डेड बैच है बच्चों। इसमें आपको मैथ की, साइंस की, जीके की सारी क्लासें मिल जाएगी, हिंदी की, इंग्लिश की, केवल सात सौ नब्बे रुपए की फीस में। कोई भी भाई बहन तैयारी करना चाहता है तो आज ही अपनी तैयारी शुरू कर देना, अभी भी आपके पास काफी समय है। अब देखिए बच्चों, अब हम बात करना चाहते हैं, और ये हेल्पलाइन नंबर है। अब हम बात करना चाहते हैं कि सर कॉलेज कौन कौन से हैं, है ना, कॉलेज की मैं बात करना चाहता हूं। देखिए बच्चों, अगर अपन कॉलेज की बात करें तो, और ये बच्चों वेबसाइट है हमारी, देखो आप, ये अपनी बच्चों क्या है, वेबसाइट है, हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है। ओके, अब मैं कॉलेज की लिस्ट भी आपको दिखा देता हूं। ये देखिए बच्चों, ये अपने कॉलेज हैं, गवर्नमेंट के कॉलेज भी आपको दिखा देता हूं। देखो ये अपने गवर्नमेंट के कॉलेज है बच्चों, देखो BSc नर्सिंग के, ये देखो गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये टिहरी उत्तराखंड। फिर गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये आपका देहरादून। फिर गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये Pithoragarh. Government college of nursing Almora, government college of nursing Chamoli, government college of nursing Nainital Haldwani, फिर आपका government college of nursing Doab Srikot Pauri Garhwal, और फिर government college of nursing Champawat. ये आपके आठ गवर्नमेंट के नर्सिंग कॉलेज हैं। और भी नए कॉलेज खुल सकते हैं बच्चों, आठ के दस भी हो सकते हैं और सोलह भी हो सकते हैं, है ना, बिल्कुल। और गवर्नमेंट कॉलेज में तो हर एक बच्चा पढ़ना चाहता है, है कि नहीं? अरे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आपकी ड्यूटी मिलेगी, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। तो ये BSc नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज थे सारे, और ये BSc नर्सिंग के प्राइवेट कॉलेज है, बहुत ही बड़ी संख्या में प्राइवेट कॉलेज भी है। ठीक है बच्चों, बिल्कुल। इसी तरह से अगर हम बात करें मेरे साथियों, तो ये आपके सामने पैरामेडिकल के, ये देखिए आप, ये पैरामेडिकल के बच्चों आपके गवर्नमेंट कॉलेज हैं, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज पैरामेडिकल देहरादून। फिर आपके सामने कुछ गवर्नमेंट कॉलेज हल्द्वानी, है ना। तो इसी तरह से आपका वीर चंद्र सिंह गढ़वाल कॉलेज, ये आपका गढ़वाल में है। फिर पंडित ललित मोहन गवर्नमेंट कॉलेज ऋषिकेश में है। ये चारों के चारों कॉलेज जो है बच्चों गवर्नमेंट कॉलेज हैं। और इनमें कौन कौन से पैरामेडिकल कोर्स है देखो आप, बीएमएलटी, बीओटी, बीआरआईटी, है ना, ये आपके पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, है ना, बिल्कुल जी। तो ये पैरामेडिकल के गवर्नमेंट कॉलेज हैं।
इसके बाद में बच्चों देखो आप, ये इसके जो नीचे ये कॉलेज दिख रहे हैं, ये पैरामेडिकल के प्राइवेट कॉलेज है आपके। ये पैरामेडिकल के कैसे कॉलेज है बच्चों? ये सारे आपके प्राइवेट कॉलेज है पैरामेडिकल के। इसके बाद में बच्चों अगर हम नीचे आए, ये देखिएगा, अगर आपको मैं और कुछ अदर कोर्सेज के बारे में भी बताना चाहूंगा, ये लीजिए एक मिनट, देखो बच्चों, तो कुछ आपके सामने और भी कोर्सेज दिख रहे हैं। इसी तरह से ANM और GNM के भी बच्चों हमारे यहाँ पे बड़ी संख्या में कॉलेज हैं और बहुत बड़ी संख्या में सीटें हैं, ठीक है ना। तो मैं सभी उत्तराखंड के विद्यार्थियों को, विशेषकर जो ट्वेल्थ बायो के स्टूडेंट है, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि आप BSc nursing entrance exam की आज ही तैयारी शुरू कर दें Vijay Education APP से जुड़ करके। आपके पास पांच महीने हैं, बहुत अच्छी जम के तैयारी करोगे तो एक अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज या एक अच्छा टॉप का प्राइवेट कॉलेज आपको जरूर मिलेगा। बच्चों आज से ही अपना टारगेट बनाएं, गवर्नमेंट सीट में एडमिशन लेने के लिए आज से ही मेहनत शुरू करें विजय एजुकेशन के साथ। Thank you बच्चों, जय हिंद और वंदे मातरम। Thank you again.